अस्सलाम वालेकुम, welcome to star centre. Unit number nine, reflection and refraction of light. 9.6 colour, ठीक है। पेज नंबर है मेरे पास 140, eighth class NBF science. Eighth class आप लोगों ने पेरिस्कोप तक आ, हमने सारा पढ़ लिया था ना, तो अब ये नेक्स्ट पेज है 140। 140 पेज में हम ना कलर के बारे में पढ़ेंगे कि किसी चीज़ का रंग हमें कौन सा नज़र आता है और कौन से रंग उसके अंदर जज़ब हो जाते हैं और कौन से रंग जो है वो अक्कासी करता है, यानी अक्स जिसका नज़र आता है। हैव यू एवर वंडर्ड, कभी आपने सोचा है where do colours come from, रंग कहाँ से आते हैं? The colour of the object और material is determined by the colours in light it absorbs and those it reflects. किसी शय या किसी मटेरियल के का रंग रोशनी में जज़ब होने वाले रंगों और उनकी अक्कासी करने वाले रंगों से तय होता है। यानी कि किन रंगों को वो अपने अंदर जज़ब कर लेता है, जिनको वो जज़ब करता है ना, वो हमें नज़र नहीं आते, ठीक है। और मतलब कोई भी चीज़ है, जैसे कोई चीज़ ब्राउन कलर की है या कोई चीज़ रेड कलर की है या वाइट कलर की है या ग्रीन कलर की है, तो उसमें उसने जो रंग अपने अंदर जज़ब किए होते हैं ना, वो रंग आपको नज़र नहीं आते। जो रंग उसने अक्कासी की होती है ना, ठीक है, वो आपको दिखाई देते हैं। तो किसी चीज़ में रोशनी का एक रंग होता है जिसे वो मुनक्किस करता है। एक सुर्ख सेब रोशनी की ज़्यादातर रंगों को जज़ब करता है, लेकिन सुर्ख रंग की अक्कासी करता है, इसीलिए सेब सुर्ख नज़र आता है, ठीक है। ये सारी ऊपर का जो पैराग्राफ है इसमें ये बात बताई गई है कि सेब हमें सुर्ख नज़र क्यों आता है, इसमें सेब बने भी हुए हैं। और इस वाली फिगर का नंबर है 9.12, ठीक है। इसका मतलब ये है कि reflection of light is what gives apple its red colour. तो लाइट का जो रिफ्लेक्शन है वो एप्पल को रेड कलर दे देता है। A material that reflects all colour of light appears white. A material that absorb all colour of light appears black. ऐसा मटेरियल जो रोशनी के तमाम रंगों को मुनक्किस करता है सफ़ेद दिखाई देता है, यानी जो सारे रंग अपने अंदर ले लेता है, ठीक है। ऐसा मवाद जो रोशनी के तमाम रंगों को अपने अंदर जज़ब कर लेता है वो स्याह दिखाई देता है, ठीक है। यानी ये दो बातें बता रही हैं, एक सफ़ेद रंग क्यों नज़र आता है और हमें स्याह रंग क्यों नज़र आता है। सफ़ेद रंग के बारे में वो ये कहते हैं कि जो तमाम रंगों को मुनक्किस करता है, ठीक है, तमाम रंग मिल के ना सफ़ेद रंग बनाते हैं, ठीक है। ये बात आपने हमेशा याद रखनी है कि सब रंग जब यानी कि नज़र आ रहे होते हैं ना इकट्ठे, तो वो सफ़ेद रंग शो कराते हैं। और ऐसा मटेरियल जो रोशनी के तमाम रंगों को अपने अंदर खींच लेता है, जज़ब कर लेता है, जज़ब किए हुए रंग आपको दिखाई नहीं देते, तो वो मटेरियल क्या नज़र आता है, स्याह दिखाई देता है, ठीक है। फिर है however it must be noted that an object can reflect only those colours in light that falls on it.
ताहम ये वाज़ेह रहे कि कोई चीज़ रोशनी में सिर्फ इन रंगों की अक्कासी कर सकती है जो उस पर पड़ती है। मिसाल के तौर पर, for example, it if you make blue light fall on white piece of paper, ठीक है, यानी कि अगर आप सफ़ेद कागज़ के टुकड़े के ऊपर नीली लाइट डालें, the paper will appear blue, white piece of paper, the paper will appear blue not white, because only blue light was available for it to reflect. कागज़ आपको नीला नज़र आएगा, यानी कि मिसाल के तौर पर अगर आप कागज़ के सफ़ेद टुकड़े पर नीली रोशनी डालते हैं तो क्या होगा, कागज़ नीला ही नज़र आएगा, सफ़ेद नहीं नज़र आएगा, क्योंकि इसके मुनक्किस करने के लिए सिर्फ नीली ही रोशनी दस्तियाब थी। यानी कि आपने जो लाइट डाली थी उसके ऊपर, उसके मुताबिक उसने रिज़ल्ट दे दिया। वो कह रहे हैं कि अगर आप उस पर लाइट ही एक ही रंग की ख़ास डाल रहे हैं, ख़ास लाइट डाल रहे हैं अपने मकसद के तहत, यानी नीली लाइट ही डाली ना आपने सफ़ेद पेपर पे, तो वो पूरा पेपर नीला ही नज़र आएगा। ठीक है। डू you know का बॉक्स है, if black is not a colour of the visible light, why some object still looks black. अगर स्याह नज़र आने वाली चीज़ों का रंग नहीं है तो फिर भी कोई चीज़ स्याह क्यों नज़र आती है? When a person see the color of an object to be black, he is actually seeing an object that has observed all the colors and has reflected almost none. This absence of color is what human eye recognize as black color. जी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ज़रा ध्यान से आप कर लीजिएगा। ये वाला क्वेश्चन भी आपको आ सकता है कि जो उन्होंने शुरू में पूछा भी हुआ है कि भाई ब्लैक कलर जो है वो विजिबल ही नहीं है, लाइट नहीं पड़ती ना जिस चीज़ पे, तो वो ब्लैक कलर होता है। तो वो कहते हैं कि आगे वो इसकी पूरी मुकम्मल वजाहत दे रहे हैं कि फिर भी हमें चीज़ें क्यों काली स्याह नज़र आती हैं, स्याह रंग की। ठीक है, वो कहते हैं जब कोई शख्स किसी चीज़ का रंग काला देखता है ना, तो वो दर हकीकत एक ऐसी चीज़ को देख रहा होता है जिसने तमाम रंगों को जज़ब कर लिया होता है और तकरीबन किसी चीज़ की अक्कासी नहीं हो रही होती, यानी कोई एक रंग की अक्कासी नहीं कर रहा होता, वो सबको बस जज़ब कर लेता है अपने अंदर स्याह रंग। रंग की ये गैर मौजूदगी वही है जिसे इंसानी आँख स्याह रंग के तौर पर पहचानती है। ठीक है, तो ये क्लियर हो गया आपको। अब कुछ थोड़ा सा आपको भी करना होगा ना, आप लोग इसको अच्छी तरह याद किया करें। ठीक है, अब आप लोग इसे अच्छे तरीके से कॉन्सेप्ट क्लियर करने के बाद याद करें साथ साथ। 9.7 रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट, ठीक है, रोशनी का इनहराफ। ठीक है, 9.7 पे आइए। Although light travels in straight lines in a transparent material such as air, however, if it passes from one material into another material, it is bent at the boundary between them.
For example, when light goes from air to water, the light bends. Refraction is the change of direction of light as it moves from one material called medium to another as shown in figure 9.13। ठीक है, फिगर 9.13 आपके नीचे बनी हुई है और पेज नंबर है हमारे पास 140। अगरचा रोशनी एक शफाफ मवाद जैसे कि हवा में सीधी लाइनों में सफ़र करती है, यानी रोशनी एक शफाफ मटेरियल की तरह सीधी लाइनों में सफ़र करती है, ताहम अगर ये एक मादे से दूसरे मादे में जाता है तो ये उनके दरमियान की हद पर मुड़ा हुआ है। मिसाल के तौर पर जब रोशनी हवा से पानी में जाती है तो रोशनी झुक जाती है। इज़्तिराब रोशनी की सिम्त की तब्दीली है क्योंकि ये एक मादे जिसे मीडियम कहा जाता है दूसरे मवाद में मुंतकिल होती है, जैसे कि शक्ल नौ इशारिया तेरह में दिखाया गया है। ठीक है, ये देखें लाइट बेंड हो रही है। पेज नंबर है 141 हमारे पास। When light, uh, cannot pass through the material surface, light rebounds after hitting that surface and the phenomena is termed as reflection of light. जब रोशनी मादी सतह से नहीं गुजर सकती तो रोशनी इस सतह से टकराने के बाद वापस लौटती है और इस नज़ारे को या जो नज़र आने वाली चीज़ होती है इसको रोशनी का इनकास कहा जाता है। ठीक है। However, when light hits a transparent medium, ठीक है, जब रोशनी किसी ट्रांसपेरेंट, अ, मीडियम से टकराती है, media through which light can pass such as, अच्छा मीडिया से मुराद वो चीज़ है, ठीक है, वो नमूना है जिसमें से वो गुजरती है। ठीक है, मिसाल के तौर पे वो कह रहे हैं कि गिलास, वाटर, वो पानी हो सकता है, गिलास हो सकता है, आइस है और quartz etcetera. The light bends at the boundary and the phenomena is termed as refraction of light. ठीक है, और, अ, लाइट क्या होती है, वो बेंड हो जाती है बाउंड्री से और ये फिनोमेना जो होता है ये क्या, क्या कहलाता है, रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट कहलाता है। ठीक है, इससे मुराद ये है, इसे रोशनी का इनाताफ भी कहते हैं। ठीक है, वो ये कह रहे हैं कि जब लाइट जो है ना वो मुख्तलिफ़ चीज़ों में ना मुख्तलिफ़ अंदाज में सफ़र करती है, इस पूरे पेज में आपको यही बताएंगे। रोशनी हवा में बड़ी तेज़ी से सफ़र करती है, लेकिन जब वही रोशनी पानी में सफ़र करती है ना तो ज़रा पानी में हवा की निस्बत उसकी रफ्तार कम होती है। इसी तरह वो ट्रांसपेरेंट चीज़ में उससे ज़रा कम और कम हो जाती है उसकी रफ्तार। ठीक है, तो रोशनी की रफ्तार चीज़ों के हिसाब से होती है। बाज़ चीज़ों में से रोशनी बिल्कुल नहीं गुजर सकती, तो फिर वो क्या कह रहे हैं कि वो बेंड होके अपना रास्ता बदल लेती है। तो ये सारी बात इसमें यहाँ पे समझाई जा रही है। ठीक है, और इनके नाम आपको बताए जा रहे हैं, यही इनकी डेफिनेशन होती है, यही वो शॉर्ट क्वेश्चन होते हैं। स्पेशल और एक्स्ट्रा क्वेश्चन आपकी बुक के अलावा कहीं से नहीं बन सकते, इसमें से ही ये वाले ही क्वेश्चन निकाले जाते हैं, ठीक है। इसी में से छोटे छोटे शॉर्ट क्वेश्चन बनते हैं। और एक बात मेरी याद रखिएगा, आपकी बुक के लास्ट में जो एक्सरसाइज दी होती है वो आपकी एग्ज़ाम्स प्रिपरेशन के लिए काफ़ी नहीं होती स्टूडेंट्स। आप लोग अभी से इस पे ध्यान दें, बहुत कम दिन रह गए हैं आपके एग्ज़ाम्स में। तो आ, मैं चाहती हूँ कि आप लोग इस चीज़ पे ध्यान दें, मेरा लेक्चर बहुत ध्यान से सुना करें। मेरा मकसद सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि आप सारे बच्चे जो मेरे स्टूडेंट्स हैं, जो पढ़ रहे हैं और जो नए शामिल हुए हैं, वो अच्छे तरीके से एक एक लफ्ज़, एक एक लाइन को पढ़ लें, ठीक है, क्योंकि आपका कोई क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है। तो आपको मेंटली इसके लिए प्रिपेयर भी रहना चाहिए और साथ साथ तैयारी करते रहेंगे तो ही आप इसे सॉल्व कर सकेंगे। फिर आगे चलते हैं, ठीक है। In refraction the bending of the light occurs due to the change in the velocity of light. वो कहते हैं कि रिफ्रैक्शन में ना बेंडिंग ऑफ लाइट इसलिए अकर होती है, यानी लाइट इसलिए मुड़ती है कि इसकी वेलोसिटी चेंज हो जाती है, ठीक है। तो इस इसकी वेलोसिटी से मुराद होगी इसकी रफ्तार, ठीक है। इन रिफ्रैक्शन द, ये तो हो गया था, the speed of light is dissimilar materials in is different. For example, the speed of light in water is less than the speed of light in air. Similarly, the speed of light in glass is less than the speed of light in water. ये वही वाली बात है जो मैंने अभी आपको समझाई थी कि हवा में, पानी में और शीशे में और पानी में के साथ, मतलब इनके कंपैरिजन अगर आप करें कि लाइट किस चीज़ में किस रफ्तार से चलती है तो वो कम ज़्यादा होते रहेंगे, ठीक है। The following terms are used describing the refraction of light. Light के रिफ्रैक्शन को नुमाया करने के लिए ये सब टर्म्स यूज़ होती हैं। कौन सी इंसिडेंट रे है, is the approaching ray of light towards the refracting surface. तो आपके देखिए शॉर्ट क्वेश्चन में अगर आपको इंसिडेंट रे के बारे में पूछा जाता है तो ये आपके पास मौजूद है ना इसकी डेफिनेशन, तो यहीं से आप करेंगे इसको। Refracted ray is the ray of light which bends after passing through from the refracting surface. Refracted ray जो है वो क्या होती है, वो एक लाइट की ऐसी रे या शुआ होती है विच बेंड्स आफ्टर, जो कि बेंड हो जाती है, मुड़ जाती है, after passing through from the refracting surface, जो कि रिफ्रैक्टिंग सरफेस से मुराद क्या होती है, इज़तरारी सतह की तरफ आने वाली, ठीक है, इज़तरारी सतह। Refracted ray is the ray of light which bends after passing through from the refracting surface. Point of incidence is the point at which the incident ray strikes the refracting surface.
और point of incidence, point of incidence क्या चीज़ होती है? वो नुक्ता है जिस पर वाक़ शुआ रिफ्रैक्टिंग सतह से टकराती है। और नॉर्मल क्या है? नॉर्मल एक लाइन है जो drawn at right angle. When light moves from a material in which its speed is higher to a material and in which its speed is lower, such as from air to glass, the ray is bent towards the normal as shown in the figure 9.14 A number में, ठीक है। If the ray moves from a material in which its speed is lower to one in which its speed is higher, as in figure 9.14 B number की आपकी डायग्राम में दिखाया गया है, ठीक है। The ray is bent away from the normal, it is incident ray of light is parallel to the normal to then no refraction bending occurs in either case. अच्छा, वो कह रही है कि जब रोशनी किसी ऐसे मादे से मुंतकिल होती है जिसमें इसकी रफ्तार ज़्यादा होती है और जिसमें इसकी रफ्तार कम होती है, जैसे कि हवा से शीशे की तरफ, यानी हवा में बहुत तेज़ रफ्तार होती है ना, तो शीशे की तरफ जब ये जाती है तो इसकी रफ्तार कम होती है फिर तो वो कहते हैं कि मामूल की तरफ क्या होता है, ये झुक जाती है, ठीक है, यानी कि नॉर्मल की तरफ ये झुक जाती है। जैसा कि ए पॉइंट में आप देखें टॉर्च की लाइट पड़ी है और वो नॉर्मल से टकरा के फिर वो नीचे को बेंड हो रही है, ठीक है। तो आप ये देखेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ आ जाएगी। फिगर ए के बारे में वो ये कह रहे हैं कि the ray is bent towards the normal, ठीक है, ये पॉइंट आपने इसको हाईलाइट कर लेना है। और फिर वो कह रहे हैं फिगर बी जो है ना, the ray is bent away from the normal, ठीक है, क्यों? If the incident ray of light is parallel to the normal, कि इंसिडेंट रे ऑफ लाइट जो है ना वो पैरेलल है नॉर्मल के, then no refraction bending occurs in either case, ठीक है। तो कोई भी दोनों सूरतों में कोई इज़्तिराब या रिफ्रैक्शन नहीं होता। अब नीचे फिगर के देखें, छोटी सी एक लाइन लिखी हुई है, a ray of light is bent towards the, ये दोनों जो बनी हुई है ना ए और बी इनके नीचे, a ray of light is bent towards the normal when it enters from air to glass. वो कहते हैं कि ए वाली जो है ना डायग्राम बनी हुई, इसके अंदर अ रे ऑफ लाइट जो है ना वो बेंड हो रही है नॉर्मल की तरफ, when it enters, जब ये एंटर होती है एयर से ग्लास में, और ray of light is bent, ray of light मुड़ती है अवे, अवे से, अवे का लफ्ज़ पे नोट करें आप, फ्रॉम द नॉर्मल, नॉर्मल से दूर हो जाती है, when it enters from glass to air, जब वो गिलास से एयर की तरफ जाती है तो फिर ये दूर हो जाती है नॉर्मल से, ठीक है। जबकि एक ए वाले केस में क्या था कि ray is bent towards the normal, normal की तरफ मुड़ती है। दोनों शक्लें आप देख सकते हैं इसमें। अच्छा, अब पॉइंट टू पॉन्डर है, उस पर हम गौर करेंगे कि वो क्या है। वो कहते हैं जी कि it, if ray of light falls on the surface of two media along the normal then in which direction the beam of light will bend. अगर रोशनी की किरण दो ज़राए इबलाग की सतह पर मामूल के मुताबिक गिरती है तो रोशनी की किरण किस सिमत मुड़ती है? ठीक है। A ray travelling along the normal direction at a boundary is not bent and pass straight into other medium. एक बाउंड्री पर आम सिमत के साथ सफ़र करने वाली किरण मुड़ी नहीं है और सीधी दूसरे मीडियम में गुजरती है। ठीक है, और ये क्या है, इंसिडेंट रे हो गई। ठीक है, और ऊपर नॉर्मल लिखा हुआ है। ठीक है, नॉर्मल, नॉर्मल के साथ लाइट, अ, सीधी डाली गई तो ये किस डायरेक्शन से पड़ी है ये आप देख लें। ठीक है, stop and check, why a ray of light beam while passing through plastic block appears shifted. वो कहते हैं कि प्लास्टिक के, अ, ब्लॉक से गुजरते हुए रोशनी की किरण क्यों मुंतकिल होती दिखाई देती है। तो ये छोटे-छोटे एक्सपेरिमेंट होते हैं, ये अगर जब आप खुद करके देखते हैं तो ज़्यादा अच्छे तरीके से आपको समझ आ जाते हैं। पेज नंबर है मेरे पास 142 और आपकी एक्टिविटी है 9.4, the bending of pencil. Pencil ये एक एक्सपेरिमेंट है जिसमें उन्होंने, अ, गिलास लिए हैं और गिलास लेके उसमें मतलब कहते हैं कोई भी लिक्विड आप भर लें तो उसमें आप पेंसिल जब डालेंगे ना, जैसे पानी ही अगर आप ले लेते हैं तो आप उसमें पेंसिल डालेंगे ना तो वो आपको ये देखें, आप इसको अगर डायग्राम को देखेंगे ना तो पेंसिल की डायरेक्शन थोड़ी सी मुड़ी हुई होगी। ठीक है, जो हिस्सा उसका पानी में होगा ना वो मुड़ा हुआ होगा। तो वो कहते हैं ऐसा क्यों, it is because light travels more slowly in water than in air. क्योंकि ये ऐसा इसलिए होता है क्योंकि लाइट ट्रैवल करती है आहिस्ता, पानी में की मतलब हवा में बहुत तेज़ ट्रैवल करती है ना, तो थोड़ा पानी में आहिस्ता ट्रैवल करती है। And that causes the light to bend, और यही वजह बनती है लाइट को मुड़ने की। When it goes from water to air, जब ये पानी से हवा में जाती है। ठीक है, यानी जो ऊपर वाला हिस्सा है वो मुड़ा हुआ आपको नज़र आ रहा है और नीचे वाला ज़रा हटा हुआ है उससे, तो वो कहते हैं कि यही वो चीज़ होती है जिसकी ये वाली लुक देती है। And that makes the pencil look like it bends slightly where it enters the water. तो वो कहते हैं ये बिल्कुल इस वजह से कि जैसे थोड़ा सा झुकी हुई पेंसिल होती है, इसकी वजह ये होती है कि जहाँ से ये पानी में दाखिल होती है ये हिस्सा थोड़ा सा झुका हुआ लगता है। और स्पेरिकल मिरर्स, स्पेरिकल मिरर्स क्या होते हैं? ये वो मिरर होते हैं Reflecting surfaces can also be curved. अक्कासी करने वाली सतहें कर्व्ड हो सकती हैं। कर्व्ड होते हैं ना, मुड़ी हुई, ठीक है। Which means they form a selection section of a sphere. इसका मतलब ये होता है कि वो स्फीयर का सेक्शन बनाती हैं, ठीक है। यानी कि मिसाल के तौर पे स्फेरिकल मिरर से मुराद ये है कि एक बॉल होती है ना, जैसे फुटबॉल, वो स्फीयर की शक्ल में होती है, ठीक है। मटर का दाना भी इसी शेप में होता है, ठीक है। तो वो कह रही हैं कि अगर आप एक बॉल को काटें ना, उसका टुकड़ा काटें, जो कि इन्होंने ये देखें यहाँ पे ए नंबर की ना दिखाया भी हुआ है काट के, तो वो कहते हैं कि दो टाइप्स में वो स्फेरिकल मिरर्स जो है ना, ये दो तरह के होते हैं। एक वो जो होते हैं जो अंदर की तरफ मुड़े हुए होते हैं, ठीक है, और एक वो होते हैं जो बाहर की तरफ उभार में होते हैं। या फिर एक ही शेप को आप इस साइड से देख लें या दूसरी साइड से देख लें, ठीक है। अंदर और बाहर की शक्ल सतह जो इनकी सरफेस होती है ना, इनसाइड और आउटसाइड सरफेस, उनमें कन्वेक्स और कनकेव मिरर ये मेंशन भी कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। ये देखने से ज़्यादा पता लगता है ज़ुबानी सुनने से, ठीक है। इसमें अगर आप पॉलिश कर लें इसकी सरफेस को, तो ये इन्होंने पूरा इसका एक्सपेरिमेंट दिखाया हुआ है कि एक कन्वेक्स बन जाती है और एक कनकेव बन जाती है, ठीक है। हमारी आंख जो है ना वो भी इसी शक्ल में होती है, ठीक है। हमारी आंख को अगर आप ध्यान से देखें तो वो कन्वेक्स शेप में होती है, ठीक है, जो हमें नज़र आ रही होती है बाहर की तरफ, लेकिन आँख का अंदरूनी हिस्सा जो है वो कनकेव शक, शक्ल में होता है, ठीक है। Centre of page number one forty two के ये 9.8 जो स्पेरिकल मिरर्स हैं, ये स्पेरिकल मिरर्स आप इसी तरह से सेंटर ऑफ द कर्वेचर ये नेक्स्ट पेज पे है 143 पे। तो C is the centre of the sphere of which the mirror is formed. तो ये क्या है, सेंटर है। सी देखिए यहाँ पे बी पे आ जाए ना आप 142 पेज पे जो है, तो ये यहाँ पे बी वाली जो डायग्राम है ना, इसके अंदर एक पॉइंट बना हुआ है, सी लिखा हुआ है उसके ऊपर, ठीक है। तो ये इसका सेंटर है, ठीक है। फिर आ जाए आप, रेडियस है, रेडियस क्या होता है, radius is is the radius of sphere which the mirror is the section. Radius ये एक इन्होंने ना देखे सी पॉइंट से लेके ना इसके एज तक मिरर के एक आर लाइन डाली हुई है, तो ये रेडियस कहलाती है। पोल क्या है, pole is the mid point of the spherical mirror formed. Pole वो मिड पॉइंट है, वो डॉट है जो कि स्फेरिकल मिरर बनाता है।
ठीक है, बिल्कुल वैसे जैसे आई आँख के अंदर ना आँख की पुतली होती है, ठीक है, उसमें जो मरकज़ी निशान डॉट होता है उसको कह रहे हैं। और प्रिंसिपल एक्सिस क्या है, ये लाइन है, is a straight line drawn through the centre of a curvature and the pole, ठीक है। जो कि यहाँ पे आप देखें ये असल में दो ना, दो को बना रहे हैं ना, दो पिक्चर बना रहे हैं, कनकेव और कन्वेक्स मिरर की, इस वजह से ये कंफ्यूज थोड़ा सा कर रहे हैं। अगर आप इसको हाफ कर लेना तो फिर आपको ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ आएगा, ठीक है। आप देखें सी से लेके ना पी तक प्रिंसिपल एक्सिस लिखा भी हुआ है, तो एक डार्क सी ये लाइन दिखा रहे हैं दरमियान में लगी हुई, ये जो है ना ये प्रिंसिपल एक्सिस है, ठीक है। और ये स्ट्रेट लाइन, सीधी लाइन होती है जो कि इसके मरकज़ को नुमाया करती है। Focal point F and focal length F, ये क्या चीज़ें हैं, ठीक है। When a beam of light is directed towards either a convex or concave mirror along its principal axis, after reflecting from the mirror, the rays converge or diverge as they originated from a single point in front or behind the mirror, called the focal point F or principal focus, as shown in figure 9.16. Focal length of the spherical mirror is the distance uh, from the pole of the mirror to the focus point of the object. इसके लिए आपको साथ साथ बुक ज़रूर देखनी पड़ेगी, तभी आपको ये समझ आएगी। जब रोशनी की शुआ को अपने असल वजूद के, वजूद के साथ कनकेव या कन्वेक्स मिरर के सामने लाया जाता है, ठीक है, या रुख किया जाता है, तो आईने से मुनक्किस होने के बाद शुआएँ इस तरह एक दूसरे से मिल जाती हैं या इस तरह बढ़ जाती हैं जैसे वो एक नुक्ते आईने के सामने या पीछे से निकली हों, जिसे फोकल कहते हैं, ठीक है। वो नुक्ता जो है ना वो फोकल कहलाता है, यानी कि वो एक, ये देखें ये एफ लिखा हुआ है और ये एक ना डॉट के ऊपर आके इकट्ठी हो रही है सारी एरोस जो है ना सारे एक कोना सा एक डॉट सा बना रहे हैं, उस पर एफ लिखा हुआ है। अगर आप देखें रेड कलर से ये जो शुआएँ निकल रही हैं, ठीक है, तो इसके नीचे इन्होंने डिटेल भी इसी तरह से लिखी हुई है इसकी। तो इसे क्या क्या कहते हैं, फोकल पॉइंट, जिसे फोकल कहते हैं, जैसे वो एक नुक्ता, ठीक है, एफ या बुनियादी तवज्जो जैसे कि शक्ल नौ इशारिया सोलह में दिखाया गया है। करवी आईनों के फोकल लंबाई आईने के कुतुब से ऑब्जेक्ट के फोकस पॉइंट तक का फासला है, ठीक है। वो कह रहे हैं कि इसमें कोई ख़ास बात नहीं है, इसमें सिर्फ ये फोकस दिखा रहे हैं कि कहाँ पे बनता है, और ये इस तरह से दिखा रहे हैं कि देखिए ये पी लिखा हुआ है और एफ़ लिखा हुआ है, ठीक है। तो वो कहते हैं कि इसके जो दरमियानी फासला है ना पी से लेके एफ़ तक का, ये क्या होता है आपका फोकस पॉइंट होता है, ठीक है। तो आपने इसको इस हिसाब से यहाँ से देख के कर लेना है, कनकेव और कन्वेक्स दोनों का इन्होंने मेंशन किया हुआ है।
और इसके लिए आपको ये डायग्राम भी बनानी पड़ेगी इसको जो क्लियर करने के लिए, ठीक है। When you move अब नेक्स्ट पे आ जाएँ, यहाँ पे नेक्स्ट शुरू हो गया paragraph. When you move a plane mirror away from your face, the only image characteristic that change is the distance of the image from the mirror. The other three characteristics remain the same. The images formed by curved mirror are much more varied, particularly in the case of the concave mirror. जब आप प्लेन मिरर को अपने चेहरे से दूर हटाते हैं तो जो एक खासियत तब्दील होती है वो उसका फासला होता है, ठीक है। The other three, दूसरी तीन खसूसियात रिमेन the same, बिल्कुल वैसे ही रहती हैं। The images formed by curved mirrors, जो इमेजेस कर्व्ड मिरर से बनते हैं, are much more varied particularly in the case of the concave mirror. वो ज़्यादा मुख्तलिफ होते हैं कंकेव मिरर के इमेजेस से, ठीक है। फिर आप सबसे लास्ट में एक बॉक्स बना हुआ है, इसके ऊपर लिखा हुआ है शेविंग मिरर, ठीक है। फिर क्या कहते हैं, if you have a makeup और shaving mirror at home, hold it up to view your image in the mirror as you back away from it across the room. What do you observe? Did you notice that as you first move away from the mirror, the image of your face is upright and gets larger? Then it disappears. As you continue moving away, your image reappears, but it is now up, upside down. When you still continue to move away from the image gets smaller and smaller. अगर आपके घर में मेकअप या शेविंग आईना है तो कमरे में इससे पीछे हटते ही आईने में अपनी तस्वीर देखने के लिए इसे ऊपर रखें। आप क्या मुशाहिदा करते हैं? अच्छा, ये वाली जो सरगर्मी है ना, इसे आप लोग नोट कर लें, इसलिए कि ये वाला क्वेश्चन आपको एग्जाम्स में आ सकता है और ये आगे आपको टेंथ क्लास में भी ये चीज़ें पूछी जाएंगी, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है एट्थ क्लास वालों के एग्जाम्स के हवाले से, तो ये नोटिस कर लें आप। क्या आपने देखा है कि जैसे ही आप पहले आईने से हटते हैं आपके चेहरे की तस्वीर सीधी होती है और बड़ी होती जाती है, फिर गायब हो जाती है। जैसे जैसे आप दूर जाते हैं इसकी तस्वीर दोबारा ज़ाहिर होती है, लेकिन अब ये उल्टा है। आप अब भी तस्वीर से दूर हो जाते हैं तो छोटी और छोटी होती जाती है, ठीक है। यानी आप उसका रुख बदलते हैं। आपने देखा होगा कि शेविंग वाले जो आईने होते हैं ना, वो एक साइड से बहुत बड़े होते हैं और एक साइड से बहुत ज़्यादा छोटी तस्वीर कर देते हैं वो। तो वो वही कह रहे हैं कि इसमें आप जहाँ से इमेज देखेंगे वो उस हिसाब से उसकी सेटिंग हुई होती है, तो उसमें वो ए, एक में बहुत छोटे से छोटा इमेज होता जाता है और एक में बहुत बड़ा होता जाता है आपका फेस, और आखिर गायब भी हो जाता है। तो यहाँ पे 143 पेज पे मैं आज का अपना लेक्चर ख़त्म करूँगी। तो यूनिट नंबर नाइन चल रहा है हमारा, eighth class, reflection and refraction of light. तो मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।
स्टूडेंट्स, आप लोगों ने, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने कहा था कि आप हमें ना इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो हैं वो साथ साथ बताया करें, तो मैं तमाम सब्जेक्ट्स के साथ साथ ही इसी के बुक के अंदर से आपको बार बार मेंशन करती हूँ और जो इमेजेस में देती हूँ, शॉर्ट्स में भी जो देती हूँ वो ध्यान से देखा करें, वही वाले मैं वीडियो में भी देती हूँ फिर, और वीडियो के लास्ट में भी दिए होते हैं, तो उसे आप बहुत ध्यान से देखा करें क्योंकि सारे क्वेश्चन मेंशन किए हुए हैं, इसके लिए मज़ीद अलग से सवाल बनाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। जितने एडिशनल क्वेश्चन हर पेज के हर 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 आपकी लाइन में से जो बनते हैं ना, वो मैंने सारे आपको बताए हैं।